नमस्कार मैं पूजा वशिष्ट आप सभी का बोल्सकाई में स्वागत करती हूँ एवकेडो एक अत्यधिक पॉष्ठिक फल है ये मिनरल और विटामिन से भरपूर होता है इसमें उच्च मातरा में प्रोटीन के साथ साथ फैट भी होता है इसमें मोनो अनसैचुरेटिट फैट होता है जो स्वास्त हिर्दे को बनाए रखने के लिए महत्वपून है एवकेडो ना केवल आपके स्वास्त के लिए बलकि आपकी तुचा के लिए भी लाबदायक है इसमें मौझूद पोशक तत्व तुचा के स्वास्त को बहतर बनाने में मदद करते हैं आए जानते हैं कि अगर आप रोज एक एवकेडो खाएंगे तो इससे आपको क्या लाब होंगे एवकेडो खाने के कुछ बहतरी इन फायदे डाइडेशन में करेसोधार जादतर बिमारियों की जड़ पेट ही होता है इसलिए इसका अधिक ध्यान रखने की हमें जरूरत होती है पेट के लिए एवकेडो का फल बहुत अच्छा और हेल्दी माना जाता है क्योंकि इसमें फाइबर होता है जो हमारे हाजमे को दुरुस्त करता है और डाइजिस्टिफ सिस्टम को ठीक करने में भी फाइदेमंद होता है ब्रेन के लिए होता है फाइदेमंद एवकेडो का रोज उपियो करने से आपका ब्रेन में बहतर तरीके से डवलपमेंट होता है इसका सेवन करने से ब्लड का फलो बहतर होता है एक रिसर्च के दौरान ये पता चला कि यदि रोज आप एक एवोकेडो का सेवन करते हैं तो ये मेमुरी की पावर को बढ़ा देता है आँखों के लिए लाब दाएक एवोकेडों आँखों के लिए बहुत अच्छा होता है इसमें विटामिन ए पाया जाता है जो आँखों की रोशनी को तेज करते हैं इसका प्रयोग फ्री रेडिकल से भी छुटकारा दिलाता है ये आँखों से स्ट्रेस को भी कम कर देता है और दर्द में भी आराम दिलाता है हड़ियों के लिए फायदे मंद इवोकेडो हड़ियों को मजबूत बनाने में बहुत फायदे मंद होता है इसमें फासफोरस, मेगनेशियम और मेगनीज पाय जाते हैं जो हड़ियों की गंभीर बीमारी जैसे औस्टियो पुरसिस को दूर कर देता है इसमें जिंक भी पाया जाता है जो केलशियम को एब्जॉव करने में सेहत के लिए फायदे मंद होते हैं एवोकेडो बॉड़ियों में निट्रियंट्स अब्जर्व करने में बहुत फायदे मंद होता है यह शरीर में एनरजी लेवल को बढ़ा देता है इसमें काब्स पाये जाते हैं जो एनरजी के लेवल को बूस्ट करते हैं इसमें विटामिन A, B1, B2, B6, विटामिन C और K होते हैं जो शरीर में ठाकान, बदन दर्द और सिर्दर्द को दूर करते हैं और इनसे बचाते हैं उम्मीद है ये जानकारी आपके काम आएगी फिलाल विडियो में इतना ही ऐसी ही और जानकारियों के लिए चैनल बोल्ट काई को सब्सक्राइब जरूर करें